नमस्कार बच्चों, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. Class six, seventh, eighth और नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए मैं काफ़ी सारी अपडेट्स लेकर के आया हूँ, क्योंकि आपके माइंड में बहुत कुछ चल रहा है इस वक्त। आपके माइंड में रिजल्ट भी चल रहा है, एक्साइटेड फील कर रहे होंगे कि आपका रिजल्ट आने वाला है, और थोड़ा सा एक्साइटेड और थोड़ी अलग पॉजिटिव वाइब्स भी आ रही होगी कि हम नेक्स्ट Class में जाएंगे। एट्थ के बच्चे पर्टिकुलरली नाइन्थ में जाएंगे, थोड़ा सीनियर जैसी फीलिंग आएगी कि हम भी सीनियर हो गए। घर में भी थोड़ा सा आपको अलग तरीके से ट्रीट किया जाएगा कि अब एट्थ तक तो ठीक था, जब नाइन्थ में जाते हैं थोड़ा सा स्टडी का प्रेशर आ जाता है। ऐसे ही जो फिफ्थ से सिक्स्थ में जा रहे हैं तो उनमें भी एक अलग फीलिंग आ रही होगी। तो अभी आपके माइंड में चल रहा है हमारा रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट किस बेस पे प्रिपेयर होने वाला है, क्या होने वाला है। दूसरी चीज़ जो आपके माइंड में चल रही है, एक्साइटेड भी होंगे, सोच भी रहे होंगे कि आपके स्कूल कब रीओपन होंगे। पर्टिकुलरली जो एट्थ से नाइन्थ में जा रहे हैं उनके काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि सर नाइन्थ Class के स्कूल तो लग रहे हैं अब ओपन है, तो क्या फर्स्ट ऑफ अप्रैल से हमें भी स्कूल जाना है या हमारे स्कूल जो रीओपनिंग है वो थोड़ी डिले होने वाली है, कब से हमारा सेशन स्टार्ट होने वाला है। और एक और चीज़, Worksheet, क्या Worksheet फिर से आएगी, फिर से कंटिन्यू रहेगी? तो इन सभी क्वेश्चंस के मैं आंसर देने वाला हूं, आप लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए। सबसे पहले बात करते हैं आपके रिजल्ट की। जो class fifth, six, seventh, eighth जिस भी Class में है उन स्टूडेंट्स का रिजल्ट थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को आपको मिल जाएगा। यानी कि आपको स्कूल जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको व्हाट्सएप के माध्यम से, आपको जो टीचर हैं आपके Class इंचार्जेस हैं उनसे आप कांटेक्ट कर सकते हो, या टेक्स्ट मैसेज के थ्रू आपको वो रिजल्ट मिलने वाला है। यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च को ही आपका रिजल्ट आ रहा है, ये पहले ही फिक्स हो चुका था। ट्वेंटी सेकेंड मार्च को आपका रिजल्ट है वो सभी स्कूलों में तैयार कर लिया गया है। तो थर्टी फर्स्ट को आपका रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा, यानी कि आप ऑफिशियली तौर पर, वैसे तो हो चुके हो रिजल्ट प्रिपेयर है, लेकिन ऑफिशियली तौर पर आप थर्टी फर्स्ट मार्च को नेक्स्ट Class में प्रमोट होने वाले हो। सो सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस। एक अलग सी फीलिंग आ रही है तो उसको आप इंजॉय कीजिए क्योंकि आप थोड़े से सीनियर हो गए हो। दूसरी बात करते हैं आपके School Reopening की। नाइन्थ के बच्चे हैं, थोड़ा उनको लग रहा है कि हमारा फर्स्ट ऑफ अप्रैल से School Reopen होने वाला है, क्योंकि नाइन्थ के लिए ऑलरेडी रीओपन हो रहे हैं तो वो भी नाइन्थ में हो चुके हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अभी आपका स्कूल जो रीओपन नहीं हो रहे हैं, क्योंकि पहले गवर्नमेंट की प्लानिंग थी कि दिल्ली में केसेस है वो कम हो गए थे, लेकिन दोबारा से थोड़े बढ़ रहे हैं, तो अभी गवर्नमेंट है थोड़ा सा रिस्क नहीं लेना चाहती है, तो इसलिए अभी आपकी क्लासेस है वो स्कूल में कंटिन्यू नहीं होगी। कब से सेशन स्टार्ट होगा, अभी तक की जो इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग जो टेंथ और ट्वेल्थ का सेशन स्टार्ट होना है फर्स्ट ऑफ जुलाई से, तो नाइन्थ के जो स्टूडेंट्स हैं उनका सेशन फर्स्ट ऑफ जुलाई से स्टार्ट होगा, और उसके बाद विद इन वन और टू वीक के बाद सिक्स से एट्थ Class है उनका डिसीजन लिया जाएगा। तो अभी आपको स्कूल नहीं जाना है, यानी कि आप अप्रैल मई में जो आपकी स्टडी रहेगी वो घर पर बैठकर ही आप करने वाले हो।
तो दो चीज़ें होगी आपकी क्लियर कि रिजल्ट आपका आ रहा है, यानी आप नेक्स्ट Class में जा रहे हो श्योर, और स्कूल अभी आपके रीओपन नहीं हो रहे हैं। तीसरी बात आती है Worksheet की, तो आपकी Worksheet फिर से आ रही है, उसके लिए ऑफिशियल लेटर आ चुका है जिसका लिंक या फिर वो लेटर ही मैं शेयर कर दूंगा टेलीग्राम के ग्रुप में, टेलीग्राम के चैनल में, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। और Worksheet आपके अप्रैल के फर्स्ट वीक से स्टार्ट हो रही है, यानी कि फर्स्ट वीक से दोबारा से आपको Worksheet मिलेगी। जो सिक्स्थ Class है उसको एक Worksheet पर डे मिलेगी, यानी कि जनरल जो पहले आपकी कॉमन Worksheet आती थी उस टाइप की। जो सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ के स्टूडेंट्स हैं उनको एज इट इज़ Worksheet मिलेगी जैसे कि पीछे मिलती रही है। टू और थ्री सब्जेक्ट पर डे उनको मिलने वाले हैं, टू सब्जेक्ट मिलने वाले हैं सेवन्थ और एट्थ को, और थ्री सब्जेक्ट मिलने वाले हैं नाइन्थ Class को। तो एज इट इज़ आप अपनी Worksheet के लिए भी तैयार हो जाइए, अपनी नोटबुक तैयार कर लीजिए, क्योंकि आप Worksheet अगर साथ साथ करते हो तो बाद में प्रेशर नहीं आता, आपकी स्टडी वो स्मूथ चलेगी। और वैसे भी जो समर ब्रेक होने वाला है उससे पहले जो Worksheet आएगी काफ़ी ईजी वन आने वाली है, यानी कि आप पूरी Worksheet है वो लगभग वन आवर में कर पाओगे। तो वो जस्ट इसीलिए आ रही है कि आप थोड़ी सी आपकी कंटिन्यूटी बनी रहे कि जब तक School Reopen होते हैं। तो इसके अलावा भी अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन चल रहे हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि हम आपके साथ डिस्कस कर पाएँ। आप इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हो, टेलीग्राम का चैनल है वो ज्वाइन किया जा सकता है, क्योंकि वहाँ से आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहती है। कई बार ऐसा होता है कि यूट्यूब के ऊपर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल पाता, लेकिन वहाँ पर लिंक शेयर कर दिया जाएगा। तो ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए, खूब पढ़ते रहिए। Thank you, bye bye and have a nice day.